आप देख रहे हैं दखल न्यूर्ट ग्रेमंत्री अमिश्या ने जबलपुर में सी ए पर भ्रम दूर करने के लिए रैली की जहां उन्होंने नागरिक्ता संशोधन कानून को लेकर कॉंग्रेस को दोटूक सुनाई अमिश्या ने कहा कि आज सारे कॉंग्रेसी पूरे देश में सी ए का विरोध कर रहे हैं जो महात्मा गांधी ने कहा था, राहुल गांधी आप महात्मा गांधी की भी नहीं सुनोगे। महात्मा गांधी को तो कपका आपने छोड़ दिया है। कॉंग्रेस वालों कान खोल कर सुन लो जितना विरोध करना है करो ये सारे लोगों को नागरिक्ता दे कर ही हम दिम लेंगे भारत पर जितना अधिकार मेरा और आपका है उतना ही अधिकार पाकिसान से आए हुए शरनाड़ियों का है वो भारत के बेटा बेटी हैं वो हमारे है शोड़ान बाबाल आप महातमा गांधी को भी नहीं सुनोगे, छोड़ दो महातमा का तो कभका आपके छोड़ दिया आपके परनाना जवाला नहरु उन्हों नहें कहा, पाकिस्तान से आयोए सर्नार थी और तो आने वाले है वो सर्नार जीके रहत उनापसंड और नागर और दिए जो भी कुछ करना है को करने के लिए हम तरियार को आज मैं बताना है मैं आज से चलेंद देता हूं लुए में अब अग्रिक्ता चिनने प्रावदान है तो बता दिए इसमें कहीं पर भी नागरिक्ता चिनने का भ्रावदान नहीं है, नागरिक्ता देने का बाद। आमिश्या ने कहा विपक्ष में बैठे लोग C.A. को लेकर भ्रम फैला रहे हैं, मैं यहाँ चैलेंज करना चाहता हूँ राहूल गांधी और ममता बैनर जी को कि C.A. में किसी की नागरिक्ता वापस लेने का प्रावदा नहीं लिखा गया है। आज पास के देशों में अल्प संख्यकों का भारत स्वागत करेगा और उन्हें नागरिक्ता देगा। मैं आख के अंधे और कान के बहरे कॉंग्रेस के नेताओं को यह पूछना चाहता हूँ कि पाकिस्तान और बांगला देश में बहुत कम अल्प संख्यक बचे हैं। जो पहले वहां थे वो कहां गए। पाकिस्तान में उनके साथ जो जुल्म हो रहा है उसकी वज़ा से वे भारत आना चाहते हैं। पाकिस्तान में अल्प संख्यकों पर कितने अत्याचार हो रहे हैं यह किसी को नहीं दिखता। पाकिस्तान में ननकाना साहिप पर हमला हुआ मैं विपक्षियों को कहना चाहता हूँ कि देश की जनता की आवाज समझे वरना जितने बचे कुछे हो वो भी खत्म हो जाओगे समुदल तटकी विकास के लिए सागरमाला कारिकरम में प्रधान मंत्री नरिन मोदी ने कहा कि हमारी सरकार ये मानती है कि हमारे कोस्ट विकास के गेटवे हैं इसलिए सरकार ने कोस्ट पर कनेक्टिविटी और वहां के इंफर्ट्रक्चर को आधुनिक बनाने के लिए सागरमाला कारिकरम शूर किया है इस योशना के तहट करीब 6 लाख करोण रुपे से अधिक के पौने 600 प्रोजेक्ट की पहचान की जा चुकी है इन में से 3 लाख करोण रुपे से अधिक के दोसों से ज्यादा प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है और लगभग सावा सो पूरे भी हो चुके है प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने कहा कि आज के इस अफसर पर मैं बाबा साहिब अंबेडकर को भी याद करता हूँ उन्हें नमन करता हूँ डॉक्टर मुखर जी और बाबा साहिब दोनों ने स्वतंत्रता के बाद के भारत के लिए नई नीतिया दी थी नया विजन दिया था लेकिन ये देश का दुरभागे रहा कि डॉक्टर मुखर जी और बाबा साहिब के सरकार से हटने के बाद उनके सुझावों पर वैसा अमल नहीं किया गया जैसा किया जाना चाहिए था इन दोनों व्यक्तित्वों ने देश के समसाधनों की शक्ति को समझा था उसे देश की जरुरतों के मुताबिक उप्योग करने पर जोड दिया था यहीं कोलकता में 1944 में नई वाटर पॉलिसी को लेकर हुई कान्फरेंस में बाबा साहब ने कहा था कि बारत की वाटर वेज पॉलिसी व्यापक होनी चाहिए इसमें सिंचाई, बिजली और याताया जैसे हर पहलू का समावेश होना चाहिए लेकिन यह देश का दुर्भाग रहा कि डाक्टर मुखर जी और बाबा साहब के सरकार से हटने के बाद उनके सुझाओं पर पैसा अमल नहीं किया गया जैसा किया जाना चाहिए था साथियो भारत के विशाल समूत्री सीमा लगभग साड़े साथ हजार किलोमेटर लंबी है दुनिया में समूत्रत तर से जुड़ा होना आज भी बहुत बड़ी ताकत माना जाता है लेंड लॉक कंट्री अपने आपको कभी-कभी असहाय मैसूस करते पुराने समय में भारत की भी एक बहुत बड़ी शक्ती थी गुजरात के लोथल पोर्ट से लेकर कोलकता पोर्ट तक देखें तो भारत की लंबी कोस्ट लाइन से पूरी दुनिया में व्यापार कारोबार होता था और सभ्यता संक्रिटी का प्रसार भी होता है ये मोदी ने कहा कि कोलकाता का ये पोर्ट भारत की और द्योगेक, आध्यात्मिक और आत्मनिर्भरता की आकांशा का प्रतीक है ऐसे में जब ये पोर्ट देर सौवे साल में प्रवेश कर रहा है तब इसको न्यू इंडिया के निर्मान का भी एक प्रतीक बनना आवश्यक है पीम ने कहा कि पश्चिम बंगाल की देश की इसी भावना को नमन करते हुए मैं कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम भारत के और द्योगी की करण के प्रेंटा बंगाल के विकास का सपना लेकर जीने वाले और एक देश एक विधान के लिए बलिदान देने वाले डॉक्टर श्यामा प्रसाद बुखर जी के नाम पर करने की खोशना करता हूँ कॉंग्रिस विधायक हरदीप सिंग डंग ने कहा कि पाकिस्तान बंगलादेश आविदेशों के दुखी लोगों को अगर भारत में सुविधाय मिलती हैं तो इसमें बुराई क्या है विधाय के इस जवाब पर जब सवाल उठाय गया कि इसका अर्थ ये हुआ आप C.A. का समर्थन करते हैं तो डंग बोले कि C.A. और N.R.C. को अलग-अलग देखने की जरुरत है डंग ने कहा कि N.R.C. के नाम पर कई पीडियों से जो लोग रह रही हैं उनसे प्रमान मानना गलत है एक सवाल के जवाब में डंग ने कहा कि पहले भी पूर्व केंद्रे मंत्री जोतिरा दित्य सिंध्या वा मैंने जम्मू कश्मीर से अनुच्छे 370 हटाने का समर्थन किया था अब C.A. और N.R.C. को जोड़ कर क्यों देखा जा रहा है C.A. वा N.R.C. दोनों अलग-अलग मुद्दे हैं जिन्हें एक रूप में नहीं देखा जा सकता लोगों को इनकी पूरी जानकारी नहीं होने से ब्रमित हो रहे हैं केंद्र सरकार विसंगतियों को दूर कर दोनों मुद्दों को अलग-अलग परिभाशित करे मैं व्यक्तिकत अपनी बात कर रहा हूं C.A. डवल ए जो अगर कोई पाकिस्तान या अपगानिस्तान या बंगला तेश में अगर कोई इसलाद महां पर तुकी है और यहां पर अगर उसको सुधा मिलती है तो इसमें कोई बुरा ही नहीं है और एनार्ची के नाम पर जो यहां के निवासी है जिनके दादा पिता जी यहां पर रहते हैं और उनसे अगर प्रमान पत्र मांगते हैं यह भी एक बहुत बड़ी बात है कि जबकि वो यहां पर डबले अलग चीज़ है एनार्ची अलग चीज़ है इधर सीए को लेका लक्षमन सिंग ने ट्विट कर विरोध करने वालों को सलहा देते हुए कहा कि नागरिक्ता कानून की राजनीती बंद करो राजगर जिले के चांचोडा से विधायक लक्षमन सिंग ने नागरिक्ता संशोधन कानून को लेकर कहा कि मुसल्मान कह रहे हैं कि हमारे रोजगार की विवस्था करो रसी को ज्यादा खीचने से वो तूट जाती है गौर्टलव है कि लक्षमन सिंग ने इस से पहले 13 दिसंबर को भी ट्विट कर सीए पर कहा था कि संसद में कानून पारित हो चुका है और सभी राजनेतिक दल अपने विचार व्यक्त कर चुके हैं इस विशेपन ज्यादा टिपनी बयान व्यर्थ है इसे स्विकार करो और आगे बढ़ो काम नहीं कर रही है योगी की सभा के बाद शहर में सीए उपर जागरुकतर रैली निकाली गई इसमें हजारों रोग शामिल हुए योगी कि नागरिक्ता संशुधन कानून की आड़ में कॉंग्रेस समित विपक्ष ने देश में आगजनी तोड़फोड और आराजक्ता का वातावरन पैदा करने का कुछ सित्काल किया है इसलिए देश की जनता के प्रती अपने दायत्मों का निर्वहा करने के लिए हम सब को जनता के बीज आकर वास्तु इस्थिती से अवगत कराना पड़ा है भाई उबेरों आप सब जानते हैं कि नागरिक्ता कानून नागरिक्ता देने का कानून है किसी के नागरिक्ता को देने वाला कानून नहीं है अगर जो कानून नागरिक्ता देने का कारे कर रहा हो उसके नाम पर इतने बड़ी गलत ठैनी और भानती पैबा करने के लिए किस हद तक चाकर के कॉंग्रेस देश के हितों के साथ खिलवाड कर रही है कि आप सबने पिछले लगभग एक महीने से पुरे देश के अंदर कॉंग्रेस और गैर जमिदार विपक्स के दौरा की जा रही कारस्तानी आप सबने देखी होगी उसे महसूस भी क्या होगा दूसरी बाद यह नागरिक्ता कानून किसी चाती किसी मात किसी मजब किसी चेत्र किसी भासा का विनोधी नहीं है योगी ने कहा नागरिक्ता कानून नागरिक्ता देने के लिए है किसी की नागरिक्ता लेने वाला कानून नहीं है यह भारत के हित में और 1950 में हुए नहरू लियाकत समझोते कि उसकड़ी को आगे बढ़ाने का परिश्क्रित ग्रूप ही है मुख्यमंतरी योगी ने कहा कि लाखों लोगों की हत्या जिस पाकिस्तान के नाम पर की गई वे आज भी देश दुनिया के लिए नासूर बना हुआ है इस नासूर का जनक जिन्ना है उन्होंने कहा कि लोगों का कहना था कि राम मंदिर पर फैसला आएगा और खून की नदिया बहेंगे इस पर मैंने कहा था कि एक मच्छर भी नहीं मरेगा चनिवार रविवार की दर्मियानी रात राजधानी भोपाल के अलग-अलग ठाना छेत्रों में तीन इस्थानों पर आग लगी आग लगने की घटना से लाखों का नुखसान हुआ पहली घटना देर रात भारत माता चराहे के पास बस डिपो में दो लाल बसों में आग लगने से वो खाग हो गई दूसरी घटना चूना भटी चराहे पर हुई यहां करीब देर दर्जन से ज्यादा दो पहिया वहाँ जल गए वहीं तीसरी घटना गोविनपुरा में दो दिन पहले जिस गुटका फैक्टरी के कार्याले को ईयो डबलू ने चापा मार कर सीलवन किया था वो भी पूरा जल गया जानकारी के अनुसार तीनों ही इस्थानों पर अलग-अलग संदिक्द कारणों से आग लगना बताए जा रही है देर रात फाइब गेट की टीम जब तक मौके पर पहुँचती तब तक आग से तीनों ही जगा सब कुछ जल चुका था इधर चुना भट्टी इलाके में दो पहिया वाहनों के आग लगने के बाद आक्रोशित लोगों ने सुभा चक्का जाम कर दिया रहवासी स्टेम को मौके पर बुलवाने की मांग पर अड़े रहे करीब दो घंटे की मशकत के बाद पुलिस चक्का जाम खुलवा पाई पुलिस चुना भट्टी में जिस स्थान पर घटना हुई वहां के सिसी टीवी फोटेश निकलवा रही है पुलिस का कहना है कि दोनों बसों में एक साथ आग लगना संदेह पैदा कर रहा है मामला दर्ज कर लिया गया है गोविनपुरा और द्योगिक छेत्र में शुक्रवार को तीन गुटका कंपनियों पर छापा मार कारवाई की गई थी इसमें इन तीनों गुटका कंपनियों के कारखानों में पांच करोड रुपे से अधिक कीमत का मिलावटी सामग्री और गुटका बनाने की मशीने बरामत की गई तीन सो करोड रुपे की टेक्स चोरी का भी पता चला था बाल मज़ूरी कराने की बात भी सामने आई थी अब इसी में से एक के कार्याले में आग लगने की घटना भी सामने आई है बताया जा रहा है कि आग से कार्याले में रखे सभी दस्तावे जल गए है अब यहाँ पर सवाल ये है कि आग क्यों लगी? किसने लगाई? गाइट्स का अखिल भार्तिय जमोरेट आयुजित किया गया था इस कारिक्रा में दक्षिनपूर्व मध्य रेलवे सहित अन्य जोन के हजार से अधिक स्काउट एंड गाइट्स के छात्र छात्राओं ने हिस्सा लिया दक्षनपूर्व मध्य रेलवे की मेजबानी में 19 स्काउट गाइड्स एंड नैशनल जम्बोरेट का समापन शुकरवार को हुआ इसके बाद बिभिन जोन से आए स्काउट्स एंड गाइड्स की रवानगी शुरू है शनिवार की राद 11 बजे North East Railway गोराखपुर के 100 स्काउट्स एंड गाइड्स सारनात एक्स्प्रेस पकड़ने के लिए रेलवे स्टेशन पहुचे वे प्लेटफॉर्म में खड़े हो का ट्रेन का इंतजार कर रहे थे बीते दो देन से मौसम बदलने के कारण छात्र ठंड का शिकार हो चुके थे इसी दोरान अचाना छात्र छात्र है प्लेटफॉर्म में बेहोश होने लगे आदे घंटे के भीतर ही 11 छात्र ठंड की चपेक में आकर बेहोश हो गए इस से रेलवे स्टेशन में हरकम मजगया ड्यूटी कर रही महिला गाड ने इसकी सूशना आरपी एफ और जी आरपी को दे इसकी सूशना रेलवे के आलाधिकारियों और आयोजन समीती को भी दी गई तक काल बच्चों को रेलवे हॉस्पिटल के आईसियू में भरती कराए गया और इसकी खबर जिला प्रशाशन को भी दी गई जिससे प्रशाशन पुलिस और स्वास्त विभा की टीम भी सक्रियों हो गई डॉक्टरों ने चात्र चात्राओं की जाज के बाद ठंड से विमार पढ़ने की जानकारी दी साथ ही बताया कि वे पहले से ही ठंड की चपेट में आ चुके थे डॉक्टरों के अनुसार उनकी इस्तिती अभी इस्तिर है एक चात्र ज्यादा बिमार है गटना की सूशना चत्रिसगर के स्वास्थे मंत्री टीयस सिंग देव को मिली तो वे खुद बिमार बच्चों से मिलने पहुँचे साथ ही शेहर के विधायक शेलेश पांडे और दूसरे जन पर तेली धिली अस्पताल पहुँचे टीयस सिंग देव ने बच्चों के बहतर रिराज के लिए निर्देश पी दिये स्काउट्स और गाइड्स के लिए बच्चे आये थे कैम्प में वो अस्पताल में भरती हैं और तव्यत कुछ खराब है यहां आ रहा था तो उन्हें भी चाहा कि आ कि उनको देखने स्थिती देखने बच्चों की संतूज जनक दिख रहा है स्थिती डॉक साब लोग ने भी बताया कि पल्स ठीक है उल्टी दस नहीं हो रहे और बीपी भी ठीक बता रहे हैं तो स्थिर हो गया है बच्चे लगता है कि ठंड से कहीं न कहीं एक्सपोजर हो गया बीच में दो तिन बारिश भी हुई थी तो बारिश में भी टेंट गिला हो गया होगा उनका और बारिश के बार ठंड बढ़ी होगी तो कहीं न कहीं ठंड लग गई हो ऐसा अनुमान स्वास्थ सुविधाओं को आम आदमी तक पहुचाने का अभ्यान चलाया हुए हैं सरकारी अस्पतालों में सभी प्रकार के उपकरण मर्शीनों और हर दवा की उपलब्धता सुनिश्चित करने के बाद अप राज़ में कई भिमारियों को जड़ से समाप्त करने का बड़ा अभ्यान चलाया जा रहा है इसी तारतम्म में रायपूर के सरकारी मेडिकल कॉलेज में मेडिकल कॉलेज के अगप्राध्याप को सही चार जिनों के मेडिकल ऑफसरों की बैठक को सम्भोधित करते हुए स्वास्थे मंत्री टिये सिंग देव ने कहा कि मलेरिया जापानी बुखा जारिया जैसी बीमारियों को प्रदेश से जड़ मूल समेट कैसे खत्म किया जाए इस पर ध्यान केंद्रित करें स्वास्ते मंतरी ने निर्देश की ये की सरकारी हॉस्पिटल में मरीश के आने के बाद उसे इलाज के लिए कहीं और जाने की ज़रवत न पढ़े अस्पटाल में ही उसे हर्स ठरकी स्वास्त सुविधाय मिलना चाहिए बड़ी से बड़ी बिमारी और आप्रेशन सरकारी हॉस्पिटल में ही हो यह सुनिश्चित किया जाए मदवरेश में कॉंग्रेस की सरकार बनने के बाद रीवा जिले में एक साथ एक ही जगां पर बहत्तर गायों की मौत हो गई थी मुक्र मंतरी कमलनाथ ने कहा जरूर था कि प्रदेश के तमाम गाओं में गौशाला बनवाई जाएगी लेकिन प्रशाशन के लापरवाही से इतनी तदात में गायों की मौत में सवालिया निशान खड़े कर दिये थे इतनी गायों की मौत के बाद अब रिवा जिले के अधिकान गायों में गोशाला बनवाने की प्रत्रिया फिर शुरू कर दी गई है मदप्रदेश के अबिनेट के पंचैट एवन ग्रामिन विकास मंत्री कमलेश्वर पटेल ने जिले के सीटा पूर गाउं में किष्णा गोशाला का लोकार बन किया दरसल मदप्रदेश शाशन के द्वारा 27,02,000 लागत में आवारा मवेश्यों के रिहने के लिए यह गोशाला बनवाई गई है इसके अलावा गाउं में आईजित कारिकरम के दोरान मंत्री कमलेश्वर पटेल ने ग्रामिनों की सुविधा के लिए हो रहे सलक निर्मान का भी भूम पूजन किया तक निर्माड का इस तरह होने पूमने पांच कहुड के आसपास की लागत का यहां पे आज जो पूजन सिला नियाज का कारिकर हुआ है उसके लिए शेत्रवासियों को हम बहुत-बहुत बहुत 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 शुब कामना देते हैं और यह पेक्षा रखते हैं हमारे जो अधिकारी कर्मशारी हैं सम्बंधित पंचायर गरामेड विकास विवाग के चाहे आरियस सम्बंधित हों और चाहे आजने जो हमारे अधिकारी कर्मशारी हैं इनका समय सीमा में दिधारित करके निर्माड कराएं जिससे जनहित में समय पे हमारे गरामबासियों को इसका ल परिवाहां चलाने और लोगों के यातायात मियमों का पालन ना करने के कारण कई लोग असमे हाथ से का शिकार हुए हैं। यातायात पुलिस सड़क सुरक्षा सबतहा प्रारम होते ही लोगों को बाइक रेली निकाल कर जागरू करने का प्रयास किया। पुलिस ने SP आफिस से यातायाद रथ और मोटरसाइकल रेली निकाली जो मुख्य मार्गों से होती हुई वापस SP आफिस पहची अभी वर्तमान समय में जो अपनी सड़क सुरक्षा सपता होती है वो आज से आरंब हो गया है इसी के आरंब होने के उपलक्ष में आज हमने एक हैलमेट रेली निकाली है इसमें पुलिस के जवान हमारे ट्राफिक के जवान थानों के जवान इनके साथ ही जो अन्य लोग है इस सहर के जिम्यदार लोग हैं वो भी इस रेली में सामिल हुए है आपने देखा कि एक बड़ी रेली है जो सहर के बीचों बीच और अस्थानों से भी गुजरी हुई है और साथ ही हम मूर्वा में भी इसकी ऐसी ही रेली जो है निकट भविश्य में निकालने माले हैं जि कुछ लोगों ने खोजबिन की तो पता चला कि तेंदुवा मरा हुआ है इसकी सूचना वन विवाक के अधिकारियों को दी गई समर्धा रेंजर एके जहवर ने तेंदुए का शव मिलने की पुष्टी की म्रद तेंदुए मादा है ग्रामीडों का कहना है कि छेत्र के आस साल पूर्व बाग का शिकार हुआ था बाग के शव के अलग अलग तुकड़े कर छुपा दिये गए थे पुलिस का मानना है कि आंतोर पर पेशिवर ग्रोप पीडित के वाहन का उप्योग नहीं कर थे वे जानते हैं कि गारी से वे पकड़े जा सकते हैं इस वजह से ओफिस के सामने छोड़कर चले गए हालाकि परिजनों या किसी दोस्त को फिरौती को लेकर कोई फोन दही आया इससे भी पुलिस की चांच उलज गई है अपरहन करने का मकसद पुलिस को समझ नहीं आ रहा है CSP उरला अभिशेक महश्वरी ने बताया कि परिजनों की शिकार पर पहले गुम इंसान की रिपोर्ट दर्ज कर कारूबारी की तलाश की जा रही है 52 घंटे बाद भी कारूबारी का पता नहीं चला तो परताल के बाद वलपूर्वक अपरहन का केस दर्श किया गया है पुलिस को परताल के दोरान कुछ अहम क्लू मिले हैं उनकी तस्तिक की जा रही है एक संदिग्ध कार कैमरे में दिखाई गी है उसके बारे में जानकारी जुटाई जा रही है भुपाल के तीन युवा अफसरों की तिकड़ी एक बार फिर अपने ही अंदाज में नज़र आई डियाई जी इर्शाद वली कलेक्टर तरुन पिथोडे और निगम आयो तबी विजय दत्ता ने एक साथ गाना काया एशाद वली ने अभिनेता आमिर खान की फिल्म जो जीता वो ही सिकंदर के टाटल सौंग को गा कर समा बांधा ये आयो जन मोतिलाल महरू स्टेडियम में हुआ दिंग लेंगे मैदान में जिस दिन हम जूम के घरती दोलेगी ये कदम जूमने गलब के कि आथा जोपड़ी से मेलो तो पलगदियों गाउ से शेहरो तो व्यापार से उध्यों तो राज्टीती से ऊटनीती तो दखन न्यूस आपके हता आप देख रहे हैं दखल न्यूल